Hello friends, welcome to my YouTube channel FixPro School. आज के इस वीडियो में charging section के बारे में आपको सिखाया जाएगा। अगर charging section repair करने में आपको दिक्कत जाती है, charging section से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम होती हो, जैसे slow charging, fake charging, no charging, sleep mode पे चार्जिंग होता है, ऑन करने पे नहीं होता, इस टाइप की अगर प्रॉब्लम आती है और आप उसको रिपेयर नहीं कर पाते, कहीं और से रिपेयर कराते हैं या काफ़ी दिमाग लगाने के बाद, काफ़ी वीडियोस देखने के बाद आप रिपेयर कर पाते हैं, तो इस वीडियो को कंटिन्यू करें। charging section आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। सबसे पहले हम समझेंगे टाइप्स ऑफ charging section के बारे में कि charging section कितने टाइप के होते हैं, क्योंकि जितने भी हम charging section अभी तक रिपेयर करते हैं और यूट्यूब पे ज़्यादातर वीडियोस जो देखते हैं वो इंडक्टिव चार्जिंग पे ही बेस्ड होता है। इंडक्टिव चार्जिंग वो वाली होती है जहाँ पे वीपीएच की लाइन होती है। वीपीएच की लाइन बनती है कॉइल के द्वारा, तो वो होती है वीपीएच कॉइल हमारी। असल में वो बक और boost voltage बनाने के लिए कॉइल होती है। तो वीपीएच कॉइल के ऊपर जो बेस्ड होता है चार्जिंग का सर्किट, उसको हम बोलते हैं इंडक्टिव चार्जिंग। ज़्यादातर हम उसी पे ही काम करते हैं और वहीं पे फंसते हैं। लेकिन अभी के 5G में, 4G में भी जितने भी सर्किट आते हैं जिसमें टर्बो चार्जिंग का ऑप्शन होता है, वो सभी कैपेसिटिव चार्जिंग पे भी बेस्ड होते हैं। तो वो कैसे काम करेगा सर्किट, उसके बारे में भी समझना ज़रूरी है। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि आपके पास जो सेट बनने के लिए आया है इसमें कौन सी चार्जिंग है, कैपेसिटिव है या इंडक्टिव है। अगर आपको ये क्लियर होगा तो ही आप आगे काम कर पाएंगे। इसके बाद ये क्लियर होने के बाद में आपको पता होना चाहिए how to work charging section, inductive है तो कैसे काम करेगा, कैपेसिटिव है तो कैसे, लीनियर है तो कैसे। इसके बाद में जब आपको पता चल जाएगा कि चार्जिंग सर्किट कैसे काम करता है, उसकी हर एक लाइन के बारे में आपको इंट्रोडक्शन मिल जाएगा, voltage कितना होता है, कैसे होता है, फ्रिक्वेंसी कहाँ पर बनती है, इसके साथ साथ कहाँ पर एम्पियर बढ़ाए जाते हैं, कहाँ पर voltage बढ़ाए जाते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। इसके बाद में types of problem in charging section, charging के सेक्शन में कितने टाइप की प्रॉब्लम आती है ये भी आपको देखना होगा। उसके बाद में ट्रबल शूटिंग। तो इस वीडियो में हम देखेंगे इंडक्टिव चार्जिंग के बारे में कि इंडक्टिव चार्जिंग का जो सर्किट होता है कैसे काम करता है। उसके बाद हम देखेंगे how to work charging section, अच्छे से देखेंगे, टाइप्स ऑफ प्रॉब्लम और ट्रबल शूटिंग के बारे में जानेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसके बाद मैं कैपेसिटी और लीनियर पर भी वीडियो डालूंगा, ठीक है। तो अभी आगे शुरू करते हैं। Inductive charging circuit. Inductive charging का सर्किट बिल्कुल ज़ीरो से शुरू करेंगे। अगर ये वीडियो कोई बिगिनर, कोई फ्रेशर भी देख रहा होगा, घर पे बैठ के भी देख रहा होगा, दुकान नहीं खोला है तो भी आप इसको वीडियो देख सकते हैं और वीडियो देख करके नोट्स ज़रूर बना लेना। इससे ये बेनिफिट होगा कि आपको ये क्लियर हो जाएगा कि चार्जिंग का सर्किट काम कैसे करता है। इसके बाद अगर आप रिपेयर करना चाहें तो कर सकते हैं, और अगर कोई एक्सपीरियंस्ड पर्सन है जो कहीं से सीख चुके हैं पहले भी, उनके लिए भी इसमें काफ़ी कुछ नया मिलेगा। और इस वीडियो को आप कंटिन्यू करें। बिल्कुल ज़ीरो से शुरू करेंगे चार्जिंग सॉकेट से।
तो यहाँ पे माइक्रो यूएसबी चार्जिंग सॉकेट है, यहाँ पर पाँच पिन होती है। तो सबसे पहली पिन जो होती है हमारी, ये वी बस की होती है। वी बस का मतलब है कि ये पाँच वोल्ट कैरी करता है। तो ये जो हमारी पिन होती है सबसे पहली वाली वी बस की होती है और यहाँ पर पाँच वोल्ट आपको देखने को मिलेगा। और ये पाँच वोल्ट सबसे पहले जाता है आपकी ओ वी पी आई सी में। ओ वी पी का फुल फॉर्म होता है ओवर voltage प्रोटेक्शन। तो इस आईसी का काम होता है आगे के सर्किट को, जो चार्जिंग की आईसी होती है, चार्जिंग का सर्किट होता है, उसको ओवर voltage से प्रोटेक्ट करना। इसके बाद में जब ये voltage सही होगा, मतलब कि ओवीपी जो है ये सेंस करेगी कि ये voltage सही है कि नहीं। अगर ये voltage सही हुआ तो फिर ये इस voltage को आगे भेजेगी, आगे फिर ये आपके चार्जिंग आईसी तक जाएगा, चार्जिंग आईसी के अंदर वी बस इन पे। यहाँ तक होने के बाद में अब सर्किट आगे जाता है, voltage जो है आगे बनना शुरू होते हैं। तो सबसे पहले ये है आपका वीपीएच का सर्किट, इसको आपको बहुत ध्यान से समझना है क्योंकि यहीं से होती है आपकी slow charging की प्रॉब्लम और fake charging की प्रॉब्लम भी और लास्ट no charging की भी प्रॉब्लम। तो सबसे पहले आपको ये समझना होगा, एक लाइन और ले लेते हैं, ये पीएमआईडी की। चार्जिंग के सर्किट में एक पीएमआईडी की लाइन होती है जो यहाँ से ही इंटरकनेक्टेड होती है, ठीक है। और जो ये वी बस की लाइन होती है ये एसडब्ल्यू की लाइन तक जाती है इंटरनली कुछ मॉसफेट्स के द्वारा, और यहाँ से ही आपकी फ्रिक्वेंसी बनना भी शुरू हो जाती है। तो यहाँ पे एक ग्राफ आपको दिख रहा होगा फ्रिक्वेंसी का, इस प्रकार से यहाँ पे फ्रिक्वेंसी बनती है, कॉन्स्टेंटली बनती रहती है, और यही फ्रिक्वेंसी आपके इस तरफ कैप की तरफ भी जाती है, ठीक है। ये है आपका BTST boot cap. Boot cap का काम होता है यहाँ पर सिर्फ फ्रिक्वेंसी को सेंस करना। इसके बाद में यही लाइन आगे जाती है, यहाँ पर भी फ्रिक्वेंसी ही होगी, लेकिन जब ये कॉइल तक जाती है, इस इंडक्टर तक जाती है, तो इंडक्टर पे जाने के बाद में यहाँ पे फ्रिक्वेंसी आपको देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। यहाँ पर हो गई फ्रिक्वेंसी गायब, इस चीज़ को याद रखना। यहाँ पर फ्रिक्वेंसी नहीं होती क्योंकि सबसे पहले फ्रिक्वेंसी को ख़त्म करता है ये इंडक्टर। क्यों इंडक्टर ख़त्म करता है इसके बारे में आपको पता ही होगा। इंडक्टर मैग्नेटिक फील्ड में कन्वर्ट कर देता है, सॉरी मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करता है जब इसमें करंट आता है तो। तो यहाँ से करंट ही आ रहा है, तो हमारा जो कॉइल है ये एक मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करता है, और जब यहाँ पे नेगेटिव वोल्ट आता है तो नेगेटिव को रोक करके यहाँ पे जो ये स्टोर्ड voltage होता है इसके अंदर में मैग्नेटिक फील्ड के तौर पे उस रूप में उसको ये आगे भेजता है, जिसके कारण यहाँ पे आपको एक स्टेबल करंट देखने को मिलता है। लेकिन ये पूरे तरीके से स्टेबल नहीं होता। उस करंट के फ्लो को स्टेबल करता है ये कैप।
यहाँ पर ये जो कैप लगा है ये करंट के फ्लो को स्टेबल करने के लिए लगा है। और जब ये करंट फ्लो स्टेबल हो जाता है तो यहीं से एक लाइन जो है ये फीडबैक के लिए जो आप देख सकते हैं ये जाती है फीडबैक के लिए आपके चार्जिंग आईसी में दोबारा से। ठीक है, तो यहाँ तक आपको अगर समझ में आया है तो आप आगे चलें, अगर नहीं समझ में आया है तो दोबारा से आप इसको वीडियो को पीछे करके देख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ तक का ये सर्किट था। अगर ये सर्किट सही हुआ तो यहाँ पे 3.7 से 4.2 वोल्ट तक आपको देखने को मिलेगा वीपीएच की लाइन में। अगर इससे कम देखने को मिलता है तो आपकी चार्जिंग में कुछ ना कुछ दिक्कत आएगी। अभी आगे चलते हैं। सब कुछ सही होने के बाद में जो फीडबैक का voltage होता है इसी voltage के द्वारा आपका वी बैट भी बनता है। लेकिन ये एक पुराना सर्किट मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ताकि आपको सही से समझ में आए चार्जिंग का बेस। पुराना जो Redmi 5A का सर्किट है, ओल्ड मॉडल है, लेकिन अगर आप उसको सही से पढ़ोगे तो ही आपको चार्जिंग के आगे के सर्किट जो है वो समझ में आएंगे। तो अगर आपको स्टेप बाय स्टेप सीखना है तो बिल्कुल ज़ीरो से ग्राउंड लेवल से आपको सीखना होगा। जो आपकी चार्जिंग आईसी होती है, चार्जिंग आईसी से ये फीडबैक की लाइन के द्वारा voltage आगे आता है सी एच जी आउट में, सी एच जी आउट आपके एफ जी में आती है, यानी कि फ्यूल गेज में। फ्यूल गेज का काम क्या होता है, जैसे आपकी बाइक में फ्यूल गेज लगा होता है, फ्यूल का आपको मीटर दिखाता है कि कितना फ्यूल बाकी है, कितना ख़त्म हो चुका है, वैसे ही फ्यूल गेज आईसी जो होती है हमारी, ये आपको बताती है कि कितना चार्जिंग अभी आपकी बैटरी में बाकी है, कितना चार्ज हो चुका है, ये सारी चीज़ें। इसके बाद जब फ्यूल गेज में आपका ये सर्किट आता है, यहाँ तक लाइन आती है voltage की, चार्जिंग आउट की, तो यहीं पे होता है आपका चार्जिंग voltage. वी माने voltage, चार्जिंग का जो voltage है अब यहाँ तक आ चुका है। फ्यूल गेज में आने के बाद सेंस होता है, सेंस होने के बाद में आपके बैटरी तक आता है या बैटरी कनेक्टर तक। ये सर्किट अभी पूरा नहीं है, सर्किट में कुछ चीज़ें ऐसी है जो आपको आगे जानने को मिलेगी। वीडियो को बिल्कुल कंटिन्यू करें बिना स्किप किए, ठीक है। तो इसके बाद में बैटरी का, बैटरी के कनेक्टर का जो सर्किट है इसको पूरा कर देते हैं। प्लस और माइनस, ये आपका पॉजिटिव साइड हो गया, ये नेगेटिव साइड हो गया। इसके बाद में आईडी की लाइन और थर्म की लाइन। आईडी की लाइन कुछ मॉडल में चार्जिंग आईसी से, किसी में पावर आईसी से और किसी में सीपीयू से भी कनेक्टेड होती है, इसलिए इसको कहीं पर भी कनेक्ट नहीं किया गया है। आपको सिर्फ बताया गया है कि किसी भी जगह से कनेक्टेड हो सकती है, ठीक है। वैसे ही सेम थर्म की लाइन होती है इस मॉडल में, तो थर्म की लाइन यहाँ से कनेक्टेड है, ठीक है, या चार्जिंग से भी कनेक्ट हो सकती है किसी मॉडल में, इसलिए इन लाइन के बारे में अभी आपको बताया नहीं जा रहा। अभी आपको सिर्फ हम बता रहे हैं चार्जिंग सर्किट के बारे में।
आगे बढ़ते हैं। इसके बाद में डीएम की लाइन देख लेते हैं। डीएम की लाइन आपके सीपीयू तक आती है। ये आपका सीपीयू है। सीपीयू में डीएम और डीपी दोनों ही लाइन आकर के कनेक्ट होती है। इन लाइन के द्वारा ही आपका डाटा ट्रांसफ़र और डाटा रिसीव होता है। इसके बाद चार्जिंग से, चार्जिंग की आईसी से ये इस प्रकार से कनेक्ट होता है। बीच में एक रजिस्टर लगेगा दोनों के। दोनों रजिस्टर की वैल्यू भी लगभग सेम होती है। अब ये जो लाइन होती है आपके चार्जिंग आईसी से जुड़ी होती है, ठीक है। यहाँ से ये चार्जिंग रिलेटेड जो भी आपका कम्युनिकेशन होता है वो करता है और चार्जिंग से पहले जो आपके सीपीयू में जुड़ा है, यानी कि इतना सर्किट है, ये आपके डाटा ट्रांसफ़र के काम आता है, डाटा रिसीव के काम आता है। जब आप कंप्यूटर से अटैच करते हैं आप ओटीजी लगा करके तब। तो ये आपके चार्जिंग का सर्किट यहाँ पर पूरा हुआ, ठीक है। अगर आपको ये सर्किट पूरा आया, समझ में आया है तो आप आगे बढ़ोगे, अगर नहीं समझ में आया है तो थोड़ा रुक करके पॉज करके वीडियो वापस से रिवाइंड करके आप दोबारा से देख लो तो आपको ज़्यादा बेहतर समझ में आएगा, ठीक है। अब हम आगे बढ़ेंगे। स्कीमेटिक साइड जाने से पहले सबसे पहले मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन दे देता हूं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। अगर आप mobile repair सीखना चाहते हैं काफ़ी डिटेल में, या आप पहले से mobile repair सीख चुके हैं लेकिन फिर भी सेट रिपेयर करने में अगर आपको दिक्कत जाती है और आप डिटेल में सीखना चाहते हैं और लर्निंग करना चाहते हैं mobile repair के बारे में, तो नीचे दिया हुआ ये जो नंबर है ये मेरा ही है, आप इसको सेव करें और जो भी आपकी क्वेरीज हो आप पूछ सकते हैं 20 अप्रैल से पहले, क्योंकि 20 अप्रैल से हमारी क्लासेस शुरू हो जाएंगी online batch. Online batch में फ़ीस काफ़ी कम है और दो घंटे की एवरीडे क्लास होती है। कोर्स लगभग 30 से 40 दिन का होता है। इस कोर्स में आपको बिल्कुल ज़ीरो से सिखाया जाता है, voltage current के बारे में भी बताया जाएगा शुरू से, क्योंकि voltage और current के बारे में जब तक आप जानेंगे नहीं तब तक आप ये नहीं जान पाएंगे कि buck converter कैसे current को बढ़ाता है, कैसे voltage को कम करता है, boost converter कैसे current को कम करता है लेकिन voltage को बढ़ाता है, ये डील कैसे करता है current और voltage के साथ में, ये सारी चीज़ आपको जानना होगा। फ्रीक्वेंसी कितने टाइप की होती है, हमारे फ़ोन में कहाँ आप चेक कर रहे हैं मल्टीमीटर से, वो कौन सी लाइन है, कैसे काम करती है, क्या आपको मल्टीमीटर पे वो रीडिंग देगी voltage में, current में, एम्पियर में, फ्रीक्वेंसी में, ये सब कुछ आपको ए टू जेड आपको सिखाया जाएगा। और बस आप क्लास में अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तो नीचे दिए हुए नंबर पे संपर्क करें। और ये बात बिल्कुल सही है कि आप कहीं पर भी ज्वाइन करेंगे, एक महीने में अगर आप सीख पाते हैं तो अच्छी बात है, अगर आपका एक्सपीरियंस है तो। लेकिन अगर आप एक महीने में नहीं सीख पाते तो दूसरे महीने आप फिर से कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि कई बार ये होता है कि आपको रिवीजन के तौर पे भी दोबारा से आना ही पड़ेगा।
मान लेते हैं कि अभी आप बिल्कुल फ्रेशर या बिगनर हैं और आप सीख लिए, सीखने के बाद एक दो महीना काम करेंगे तो, तो आपको पता चलेगा कि किस टाइप की प्रॉब्लम आपको सेट रिपेयर करने में जाती है। आपको नेटवर्क में ज़्यादा दिक्कत जा रही है सीखने के बाद में समझ आ रहा है, या चार्जिंग में या डेड में, उन चीज़ों के लिए आप दोबारा से क्लास ले सकते हैं या फिर दोबारा आप पूरी क्लास लेना चाहें तो भी ज्वाइन कर सकते हैं। अब कुछ लोग चाहेंगे कि भाई फ्री डेमो क्लास कुछ हो तो आप बताएँ, हम ज्वाइन करके देखते हैं एक दिन क्लास में बैठ करके। ये वीडियो भी एज अ डेमो आप देख सकते हैं ज्वाइन करने के लिए, लेकिन अगर आपको लगता है कि डेमो क्लास में ज्वाइन करना है तो 15 अप्रैल को हमारी एक डेमो क्लास होगी रात 9 बजे, इसमें आप ज्वाइन कर सकते हैं। ये नीचे दिया हुआ नंबर आपको पहले सेव करना होगा। सेव करने के बाद में अपना नाम आप व्हाट्सएप में डाल देंगे, अपना नाम, शॉप नेम और city name, your name, WhatsApp shop name और सिटी नेम, ये ज़रूरी मेंशन करना। अगर आप दूसरी कंट्री से हैं तो कंट्री नेम भी आपको मेंशन करना होगा, क्योंकि बाहर की भी कंट्री से काफ़ी क्वेरीज आती है तो कंट्री नेम ज़रूरी है, ठीक है। इसके बाद आपको क्लास में बता दिया जाएगा कि आपकी क्लास कब होगी और 20 स्टूडेंट से ज़्यादा हम नहीं लेंगे, तो आप अपना नाम जल्दी रजिस्टर कराएं और ये क्लास बिल्कुल फ्री है, ठीक है। तो क्लास आगे शुरू करते हैं, अभी का जो ये वीडियो है इसको कंटिन्यू करते हैं। तो यहाँ पर आप इस सर्किट को देख सकते हैं। सर्किट को थोड़ा सा बेसिक समझ लेते हैं, जिनको बिल्कुल भी यहाँ पर नहीं मालूम है, जो बिल्कुल फ्रेशर है उनके लिए। <clears throat> ये है हमारा सर्किट है, ठीक है। यहाँ पर जो आप लाइन देख रहे हैं <clears throat> वी बस की लाइन पे यहाँ पे पाँच वोल्ट आएगा। पाँच वोल्ट आने के बाद में यही voltage P M I D में जाएगा, जैसा कि आपने पिछले सर्किट में देखा। और उसके बाद में यही voltage यहाँ पर आने के बाद में आगे एस डब्ल्यू की लाइन के द्वारा स्विचिंग होते हुए आगे जाता है। बीच में ये कॉइल लगी होती है, यहाँ पर तो स्विचिंग होते आपको दिखेगा, लेकिन आगे कोई भी स्विचिंग आपको देखने को नहीं मिलेगी। इसके बाद में यहाँ से ये नीचे जाता है फीडबैक की लाइन में, S Y S sensing feedback सब एक ही होता है। इसके बाद यही voltage इस तरफ वी बैट की तरफ जाता है। वी बैट में जाने के बाद में सी एच जी आउट, जैसा कि आपने पहले वहाँ पे टिपिकल डायग्राम के माध्यम से समझा कि सी एच जी आउट जाएगा आपके फ्यूल गेज में। तो ये सर्किट इतना सिंपल है। यहाँ पे बाकी क्या क्या चीज़ें हैं, S D A S C L, S D A S C L जो ये आपको लाइन दिखाई दे रही है ये सी पी यू से जुड़ती है। एक मिनट, यहाँ पर कुछ लाइन और भी है, जैसे कि I N T, interrupt की लाइन भी आपके सी पी यू से आती है, ठीक है। और काफ़ी सारी यहाँ पे लाइन है, जैसे कि पी एस सी एल, ठीक है, टी एस, टी एस माने टेम्परेचर सेंस है, यहाँ पर टेम्परेचर की सेंसिंग भी होती है।
इसके बाद में R E G N, B T S T, B T S T के इस तरफ आपको करंट देखने, सॉरी इधर आपको फ्रिक्वेंसी मिलेगी, यहाँ पे आपको सिर्फ voltage मिलेगा। क्यों होता है यहाँ पर इस प्रकार का सर्किट, ठीक है, ये जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो मैं यूट्यूब पे दे सकता हूँ, काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो मैं यूट्यूब पर नहीं दे सकता, ठीक है। इसके लिए आपको जो हमारी डेमो क्लास है आप वहाँ तक आ सकते हैं, या फिर पर्सनली मुझे मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप पर, या हम एक क्लास ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं आप सभी के लिए, ठीक है, एक ऑनलाइन क्लास जो फ्री होगी। तो ये है basic basic inductive charging circuit from Redmi 5A, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखो पाँच वोल्ट जब इन होता है यहाँ पे, तो ये सिर्फ यहाँ पर आपको voltage के बारे में पता चलेगा, लेकिन इस voltage को ले करके यहाँ पे 3.5 एम्पियर भी यहाँ पे बन जाते हैं, ठीक है। और यही रीज़न होता है आपके फ़ोन में जो चार्जिंग होता है उसका। लेकिन अगर ये coil ख़राब हो जाएगी तो यह एम्पियर नहीं बना पाएगा, ये कैप ख़राब हो जाए तो ये एम्पियर नहीं बना पाएगा, उसके बाद आपकी चार्जिंग भी नहीं होगी। इसलिए इन सारी चीज़ों को डिटेल में चेक करना काफ़ी ज़रूरी है, ठीक है, फॉल्ट फाइंडिंग के लिए। फॉल्ट फाइंडिंग के ऊपर और भी हम डिटेल में बात करेंगे आगे के वीडियोस में, बट यहाँ पर इस सर्किट को पूरा कर लेते हैं क्योंकि ये वीडियो अभी काफ़ी लंबा होने लगा है। इसके बाद होगा ये कि काफ़ी लोग वीडियो को पूरा देखेंगे नहीं, उसके बाद में कुछ कमेंट भी आएगा कि भैया वीडियो बहुत लंबा है, आप वीडियो इतना बड़ा ना रखें। ये सी एच जी आउट की जो लाइन है, चार्जिंग आउट की लाइन, इसको हमने यहाँ पे देखा है, ठीक है। यहाँ पर जो आपको आई टू सी की लाइन मिल रही है, I to C, S D A, S C L की लाइन, इन लाइन के द्वारा आपकी जो चार्जिंग आई सी है उसको कंट्रोल करता है सी पी यू, ठीक है। सेम लाइन आपको देखने को मिल जाएगी यहाँ पे फ्यूल गेज की आईसी में, नीचे लिखा हुआ है फ्यूल गेज। क्यों मैं Redmi 5A का सर्किट पढ़ा रहा हूँ, रीज़न ये है कि यहाँ पे हर एक चीज़ आपको डिटेल में लिखी हुई मिल जाती है, ठीक है। इससे होता ये है कि आपको एक एक चीज़ डिटेल में समझ आती है कि कौन सी आईसी है, उसका नाम क्या है, लाइन कौन सी है, नाम क्या है, फुल फॉर्म क्या है, बहुत कुछ आपको पता चलता है। तो ये छोटी सी एक आईसी है फ्यूल गेज के लिए। इस आईसी का काम होता है सेंस करना कितना करंट है, कितना बाकी है, कितना ख़त्म हो चुका है। लेकिन अगर इसी चीज़ को आप हार्डवेयर सॉल्यूशन के माध्यम से समझेंगे, <clears throat> हार्डवेयर सॉल्यूशन के माध्यम से अगर आप कोई चीज़ को समझोगे तो आपको वहाँ पे नॉलेज पूरी नहीं मिलने वाली और रिपेयर भी शायद ही आप कर पाएंगे।
ये जो आपको छोटी सी आईसी दिखाई दे रही है, यही आपकी फ्यूल गेज आईसी है। लेकिन यहाँ पे जो आपको आईसी दिखाई दे रही है बी क्यू आईसी, ये है आपकी चार्जिंग आईसी, ये आपकी वीपीएच कॉइल है, ठीक है। और बीटीएसटी जो कैप है ये है, यहाँ पर लगा है। इसको अगर सही से समझें तो यहाँ से इसको क्रॉप कर लेते हैं और पेंट के माध्यम से ज़्यादा आपको बेहतर समझ में आएगा। ठीक है, तो यहाँ पे आपकी जो फ्यूल गेज आईसी है पहले उसको समझो। ये आईसी आपकी फ्यूल गेज की है। तो असल सर्किट जो है वो कैसे काम करता है, तो वी बैट का जो सप्लाई है सबसे पहले आपके ये एक रजिस्टर पे आता है, इसको शंट रजिस्टर बोला जाता है या सेंसिंग रजिस्टर। इसके बाद एक सिरा जाता है आपके charging IC, fuel gauge IC में। दूसरा साइड जो होता है ये भी आपकी फ्यूल गेज आईसी से इस प्रकार जुड़ा होता है। उसके बाद ये आपकी बैटरी कनेक्टर तक आता है। और यहाँ पे जो आपकी ये कॉइल है ये है वीपीएच कॉइल। वीपीएच कॉइल की इस तरफ स्विचिंग होती है। ये है बीटीएसटी कैप, इतना इंपॉर्टेंट कैप है लेकिन यहाँ पे कोई भी इसका सर्किट नहीं मिलेगा आपको। ये बिल्कुल बेसिक है, फ्रेशर के लिए है। आप अगर एडवांस लेवल पर रिपेयर करना चाहते हैं तो हार्डवेयर सॉल्यूशन से एक सिर्फ आपको अनुमान लगेगा कि कौन सा लाइन कहाँ पे जाता है, बस इतना ही, और वो भी पूरा नहीं। ये सिर्फ एक आपको रोड मैप की तरह मिल जाता है कि एक बेसिक सा कैसे आप यहाँ पे काम शुरू करेंगे, कौन सी आईसी का प्लेसमेंट कहाँ पर है, आप बिना डायग्राम में स्कीमेटिक में घुसे इतना देख सकते हैं। लेकिन अगर सर्किट में कोई प्रॉब्लम है तो उसको फाइंड करने के लिए स्कीमेटिक की ज़रूरत पड़ेगी, और काफ़ी सारी स्कीमेटिक ओप्पो, वीवो, एम आई के आपको मिलेंगे नहीं। तो वहाँ पे जो स्कीमेटिक नहीं मिलेगा उस पर आपको कैसे काम करना है ये हम आपको क्लास में समझाएंगे काफ़ी अच्छे तरीके से। <clears throat> तो ये आपका हार्डवेयर सॉल्यूशन है। अगर आपको इसके बारे में पता है तो ठीक है, नहीं पता है तो आपको अभी काफ़ी कुछ समझ आ गया होगा कि ये कितना अधूरा होता है। बाकी जो लोग काफ़ी टाइम से रिपेयर कर रहे हैं उनको तो पता ही है सारी चीज़ें। ये आपकी फ्यूल गेज आईसी है, यहाँ पे सीपीयू से आने वाली तीन लाइन दिखेगी। एक है आपकी ये आई टू सी की line, S D S C L की, इसके बाद एक जी पी आउट की है, जनरल पर्पस आउट की, ये भी लाइन आपके सीपीयू में जाती है। यहाँ पे बैट थर्म की लाइन आपको जुड़ी हुई मिलेगी, ठीक है। एस आर पी का मतलब होता है sensing resistor positive, S R N sensing resistance negative. यही वो बड़ा सा रजिस्टर है जो यहाँ पर लगा हुआ है जिससे कोई भी लाइन जुड़ी हुई नहीं दिख रही। लेकिन अगर आप इस सर्किट को एक्चुअल देखोगे तो ये कैसे काम करता है।
जितने डिटेल में आप जानोगे, जितने डिटेल में पढ़ोगे, उतना ही आपके लिए अच्छा होगा। अगर आप इस वीडियो को स्किप करके देखोगे तो गलत बात होगी, क्योंकि यहाँ पे आपको जो नॉलेज मिलनी चाहिए वो मिल नहीं पाएगी। तो जो हमारी चार्जिंग आईसी है, चार्जिंग आईसी यानी कि ये, यहाँ से ये वी बैट की लाइन आउट हो रही है, आउट हो करके ये आती है आपके सी एच जी आउट तक। इसके बाद में ये voltage आगे जाता है, यहाँ पे सेंस होता है एस आर एन में। इसके बाद ये रजिस्टर के द्वारा आगे जा करके आपके वी बैट तक यानी कि बैटरी कनेक्टर तक ये जाता है। ये आप बैटरी कनेक्टर देख सकते हैं, इसके इस साइड पे ये voltage आगे जाता है इस प्रकार से। तो इतना बड़ा ये सर्किट है, इतना इम्पोर्टेंट है, और हार्डवेयर सॉल्यूशन में अगर आपको ये दिखाया नहीं गया है तो इस चीज़ के बिना आप रिपेयर भी नहीं कर सकते। इसलिए आज भी काफ़ी सारे जो सेट हैं, जैसे कि काफ़ी सारे हमारे जो कस्टमर हैं, जो कि दुकानदार हैं, जो यूट्यूब से देख करके भी सेट हमारे पास भेजते हैं रिपेयर करने के लिए, वो ऐसे ऐसे सेट रिपेयर करने के लिए भेजते हैं जिसका पूरा पूरा वीडियो यूट्यूब पे रखा हुआ है कि कैसे उसको रिपेयर करना है। चार्जिंग का सर्किट एक एक स्टेप बाय स्टेप पचासों वीडियो पड़े होंगे, लेकिन लोग मेहनत करना ही नहीं चाहते हैं। अभी इतना हमने आपको बताया है, एक्सप्लेन किया है, ये पूरा वीडियो भी काफ़ी कम लोगों ने देखा होगा। अगर आपने पूरा वीडियो देखे तो आप कमेंट करें कि आपने पूरा वीडियो देखे, ताकि हम भी, हमको भी मोटिवेशन मिले आगे वीडियो बनाने के लिए। और अगर आपको लगता है कि ये क्लास अच्छी होगी, आपको ज्वाइन करना चाहिए, तो आप बिल्कुल ज्वाइन करें। 20 अप्रैल से ये क्लास शुरू होगी। उससे पहले अगर आप डेमो क्लास में आना चाहते हैं तो डेमो क्लास में भी आ सकते हैं। ठीक है, डेमो क्लास बिल्कुल फ्री है। डेमो क्लास का एक भी रुपया आपको चार्ज नहीं लगेगा, सिर्फ आपका इंटरनेट लगेगा, एम बी खर्च होगा आपका और कुछ भी नहीं। और जो आप समय इन्वेस्ट यहाँ पे करेंगे, कॉपी पेन लेकर ज़रूर बैठना है, क्योंकि अगर आप अपना समय दे रहे हो तो दो से ढाई घंटे की एक क्लास होती है डेड मोबाइल के ऊपर ही हम बताएंगे आपको। तो दो से ढाई घंटे की जो एक क्लास होगी उसमें आपको जो बूट सीक्वेंस पढ़ाया जाएगा, ढाई घंटे में इतनी सारी चीज़ें होंगी जो आप भूल जाएंगे। इसलिए कॉपी पेन लेकर ज़रूर बैठें और अगले ही दिन उन सारी चीज़ों का प्रैक्टिकल भी ज़रूर करें। तो 15 अप्रैल को रात 9 बजे आपसे मुलाकात होगी क्लास में। और जिन्होंने भी वीडियो को आखिरी तक देखा उनको बहुत धन्यवाद, और एडवांस में thank you अगर आप यहाँ पे कमेंट करते हैं कि आपने पूरा वीडियो देखे। ठीक है, तो आपसे मिलते हैं हम क्लास में। ओके जी, यहाँ पर हम क्लास ख़त्म करते हैं। ठीक है, thank you.